दर्शकों का विवेक उपेखित है जो हम बना रहे हैं न वो एक दिन हमारे लिए ही खत्रा बन जाएगा नोकरी करते हो नोकर बन के रहो हम सरकार की गुलामी करते हैं बस यह लोग कुछ तो बड़ा प्लान कर रहे हैं मुझे हेटकोर्टर्स में इनफर्म कर देना चाहिए यहां यह चाइनीज लोग कुछ बड़ा प्लान कर रहे हैं मुझे लगता है हमें और लोग चाहिए इन पर नजर रखने के लिए यह लोग कुछ नहीं कर सकते हैं जादा से जादा हमारे आइडियास को भी कर लेंगे जंग में हमारे सामने दूर दूर तक कोई नहीं है प्रीस ट्राइट अंडरस्टेंड सा यह नमुम्किन है उसका ध्यान अभी पूरी तरह एराक और सीरिया पर फोकस्ट है सर आप जो बना रहे हैं ना तो यह मैडिसिन है ना कोई ड्रक्स फिर इसका बजट इतना हाई क्यों है आखिर इसमें ऐसा है क्या वक्त आने पर सब पता रख जाएगा यूएस सीक्रेट सर्विस का ध्यान चाइना के ओपर से हड़ चुका था और इसी बात से चाइना बेखौफ होकर उस तबाही को बनाने में लगा हुआ था जिसमें ना जाने कितने परिवारों को तबाह कर दिया है और तबाह कर रहा है तो जीम आप जो जाते थे वो हो गया है हम हम बहुत अच्छे सर बट वी नेट सम टाइम हमें अभी खोद इसके बारे में जादा नहीं पता पर अब पता नहीं है तो पता करो बेवकूफ मुझे जल्दी इसे यूज करना है अब कड़े कड़े मेरा मूझ जा देख रहे हो चले जाओ या साही तुम्हें पता है ना वो कितने कुछ से वाला है मुझे पता है सर लेकिन इन मामलों में थोड़ा टाइम लगता है ये बीयू भी ना पूरे लाब में गंदगी फला कर रख देता है ना जाने क्या करता है ये जा माईला ये मैंने क्या कर दिया फीन सर को पता लग गया तो वो तो मुझे मार डालेगा इससे पहले कोई आए मैं यहां से भाग जाता हूँ अरे अरे ये क्या हो गया मुझे अभी ये फीन को इनफॉर्म करना होगा सर वारस लग से लीख हो गया है तुम्हें बता भी है तुम बोल क्या रहे हो मुझे अच्छे से पता है मैं क्या बोल रहा हूँ लेकिन ये हुआ कैसे अभी ये बताने का टाइम नहीं है ये बात प्रेसिडेंट को चर्टी से इंफॉम करिये वनना ये बहुत बड़ी मुसीबत बन सकती है ठीक है अब बात करता हूँ सर अपने जो वारस लैब में बनाने को बोला था वो लीख हो चुका है अरे गदो ये क्या किया तुम लोगों ने अच्छा मुझे ये बताओ ये बात किस किस को बताए कि वारस लैब से लीख हो आए बस मजे और प्यों को तुम दोनों अभी के अभी मेरे आफिस में आ जाओ ठीक है सर मैं अभी आता हूँ क्या बोला सर ने सर ने हम दोनों को ओफिस में बुलाया है तुम्हें पता भी है टाइम क्या हो रहा है फैमिली के लिए तो तुम्हारे लाइफ में कोई जगाई नहीं है लाइब में कोई नहीं है मेरी ही नोकरी ऐसी है सुमह जल्दी आना और रात को लेट जाना अरे अरे सुनो तो मुझे कुछ नहीं सुनना है आदे घंटी के अंदर घर आओ वरना घर का दर्वजा मैं बन कर दूँगी और वो भी सिधा कल खुलेगा लेकिन अरे अरे वो लगता है कॉल कट कर दिया अगर चैन से सोना है तो आदे घंटे के अंदर घर पहुँच जब यू वरना सुबह तक इस खटारा लाड में ही सोना पड़ेगा ये तो मैं कल सुबह जल्दी आकर भी कर लूँगा बिल्दी आकर वो